बहुत बहुत स्वागत है प्यारे बच्चों आप सभी का आज की इस वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे class 11th का आपका जो political science का सब्जेक्ट है बच्चों, यानी कि राजनीतिक विज्ञान का, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट cartoons यानी कि चित्रों के बारे में, ठीक है, जिसे आप पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस भी बोल सकते हैं बच्चों, ठीक है। अब ध्यान से सुनिए, आज की इस वीडियो से अभी आपका जो mid term का एग्जाम होने वाला है बच्चों, इसके 4 नंबर की तैयारी कार्टून बेस्ड की बहुत अच्छी होने वाली है आपकी, क्योंकि इस वीडियो में हम टोटल 5 से लेके 6 उन मोस्ट इंपॉर्टेंट सिलेक्टेड और रिपीटेड cartoons को देखने वाले हैं बच्चों, जिसकी बहुत ज़्यादा संभावना है कि आपके mid term के एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन बन सकता है। तो आप 4 नंबर की जो तैयारी है आपके cartoons की इस वीडियो से करवा दूंगा। साथ ही साथ अगर आप अपने मैप की तैयारी करना चाहते हो, मैप के बारे में अभी आपको कुछ भी नहीं पता है, रिवीजन करना चाहते हो, तो यहाँ पे आई बटन में आपको एक मैं वीडियो दे दूंगा मैप की, ठीक है, आपके mid term के एग्जाम के लिए। तो आप सभी बच्चे उस वीडियो को भी जरूर से देख लीजिएगा, मैप की तैयारी उससे हो जाएगी, ठीक है। तो आओ शुरू करते हैं। वीडियो देखने के बाद में कोई भी डाउट आपका रहता है तो ये मेरी इंस्टाग्राम की आईडी है, जाइए फॉलो कर लीजिए, मैसेज कर सकते हो। साथ ही हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन करो इंपॉर्टेंट नोट्स और पीडीएफ के लिए, Telegram पे सर्च करके जीएस के 11th क्लास, ठीक है। चैनल पे पहली बार आए हो इस कार्टून के वीडियो के माध्यम से तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लो, और पहले से किया हुआ है तो चेक कर लेना एक बार कि जो बेल नोटिफिकेशन है इसने मतलब इसे आपने ऑल पे सेट कर रखा है या नहीं, ठीक है। तो आर you guys ready, शुरुआत करें तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए इस सीरीज में जो हमारा सबसे पहला और इंपॉर्टेंट कार्टून बनता है वो है ये वाला। अब इस कार्टून में क्या दर्शाया गया है, तो यहाँ पे ये जो हाथी के रूप में लिखा है ना अडल्ट वोट, इसका मतलब है जो भारी मात्रा में जो मतदाता हैं ये उसको दर्शाया गया है, जो कि बहुत ही अनुभवहीन है, जिनको पता नहीं है चुनाव वगैरह के बारे में ज़्यादा, बस ये पता है कि हमें बटन दबानी है इस तरीके से, ठीक है। और ये जो व्यक्ति आपको दिख रहे हैं ये है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी। अब इन्होंने ये हाथी की पूंछ क्यों पकड़ी हुई है, ये इन्होंने इसलिए पकड़ी ताकि जो अनियंत्रित मतदाता हैं इनको नियंत्रित करके मतदान को करवाया जा सके, ठीक है। तो क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन है कार्टून में जो हाथी है ये किस समस्या की ओर संकेत करता है? तो हाथी किसकी ओर संकेत करता है? अनुभवहीन मतदाताओं को नियंत्रित करके जो हमारे पहले आम चुनाव हुए थे, कब हुए थे बच्चों? 1952 में, ठीक है, इनके सफल मतदान को दर्शाता है। सेकंड क्वेश्चन, उस नेता का नाम बताइए जिसने हाथी की पूंछ पकड़ी हुई है, यानी कि ये जो नेता है कौन है, अभी मैंने आपको नाम बता दिया इनका, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी हैं। उसके बाद हाथी की पूंछ खींचने का प्रयास किया जा रहा है, इसका मतलब क्या है? तो अभी आपको बता दिया, क्योंकि जब भारत आज़ाद हुआ था तो उन्नीस सौ बावन के आसपास जो है ना चुनाव हुए थे हमारे देश में, तो उस समय मतदाता काफ़ी अनपढ़ थे, पता ही नहीं था, क्योंकि अंग्रेजों की गुलामी से आज़ाद हुए थे, तो स्वतंत्रता के बारे में भी कुछ नहीं पता था ज़्यादा। इसीलिए चुनाव में मतदान कराने के लिए जो अनियंत्रित मतदाता हैं इनको तैयार करने को बताया गया।
ठीक है, अब एक क्वेश्चन है, वयस्क मताधिकार से आप क्या समझते हैं? तो बच्चों 18 वर्ष की आयु के सभी नागरिकों को बिना किसी भेदभाव के वोट देने का अधिकार वयस्क मताधिकार कहलाता है। ठीक है, ओके, तो I hope ये जो आपका चित्र नंबर एक कार्टून पहला था ये आपको समझ में आ गया होगा। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, ठीक है ना, क्विक रिवीजन के लिए। ओके, चलिए अब हम बात करते हैं अपने कार्टून नंबर सेकंड की। अब इस कार्टून नंबर सेकंड में अगर आप थोड़ा ध्यान से देखें तो ये एक नेताजी हैं जो कि अपनी पार्टी के सदस्यों को कुछ भाषण दे रहे हैं, कुछ समझा रहे हैं, ठीक है, गहरी वार्तालाप चल रही है। और ये क्या कह रहे हैं, तो ये नेता कह रहे हैं देखो अभी तक हम जो है ना एकदम चुनावों में धांधलीबाजी करके या फिर थोड़ा सा इधर उधर करके हम जीत जाते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि अब जो इलेक्शन कमीशन है यानी कि निर्वाचन आयोग वो बन गया, तो ये डरे हुए हैं उससे। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन पहला ये कि उपरोक्त कार्टून में नेता किससे डर रहे हैं? तो किससे डर रहे हैं बच्चों? चुनाव आयोग के द्वारा स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव करवाने से। सेकंड क्वेश्चन, मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है बच्चों? तो ये राष्ट्रपति जी करते हैं। मैंने आपको एक क्वेश्चन करवाया था आ, क्या नाम है, निर्वाचन आयोग के बारे में छह मार्क्स में, तो आपको पता होगा इसके बारे में, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव का मतलब क्या है? ठीक है, जो कि चुनाव आयोग करवाते हैं, इसका मतलब यह है कि जब चुनाव बिना किसी बाहरी दबाव के और बिना किसी पक्षपात के संपन्न कराया जाए, उसमें जैसे कि हर एक मतदाता को वोट देने का अधिकार होना चाहिए, बस वो भारत का नागरिक हो और वोटर आईडी हो, फिर चाहे किसी भी धर्म, जाति, भाषा, लिंग, स्थान, जन्म स्थान किसी का भी हो, does not matter, Indian citizenship और वोटर आईडी होनी चाहिए, वो मत दे सकता है और किसी भी आधार पे कोई भी जाति धर्म के मामले पे कोई कुछ ना बोले, ठीक है। चौथा क्वेश्चन, भारत में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराने की जिम्मेदारी किसकी है? चुनाव आयोग की। अच्छा बच्चों, आपसे एक मेरा क्वेश्चन है, सारे बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताना, ये जो आपका चुनाव आयोग है ये कब बना था? ठीक है, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव करवाने के लिए इलेक्शन कमीशन का गठन कब हुआ था? जो बच्चा सबसे पहले आंसर करेगा उस बच्चे के आंसर को मैं हार्ट भी दे दूंगा और हो सकेगा तो पिन भी कर दूंगा। तो फटाफट से बताओ बच्चों क्या था इसका। तो ये हमारा जो सेकंड वाला है वो कंप्लीट हो गया, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं अपने तीसरे वाले की। अब यहाँ पे देखो, ये जो आपको बीच में दो मुंह वाले व्यक्ति दिख रहे हैं, ये कौन है? ये है बच्चों जवाहरलाल नेहरू जी, ठीक है। अब यहाँ पे एक तरफ जो है ये लिखा हुआ है वंदे मातरम और एक तरफ जो यहाँ पे लिखा हुआ है जनगणमन, यानी कि एक तरफ है वेस्टर्न जो कल्चर है और एक तरफ है इंडियन कल्चर।
अब नेहरू जी इन दोनों के बीच में ही कैसे जो है तालमेल बिठाते हैं उसको बताया गया है। ओके, तो आओ देखते हैं एक बार। पहला क्वेश्चन है, बीच में खड़ा हुआ व्यक्ति कौन है? तो ये है बच्चों जवाहरलाल नेहरू जी। उसके बाद बाईं ओर बैठे लोगों के समूह की सांस्कृतिक विचारधारा बताओ, यानी कि बाईं ओर जो लोग बैठे हुए हैं इधर, इनमें इनकी विचारधारा क्या है? तो इनकी विचारधारा है पश्चिमी, यानी कि वेस्टर्न कल्चर। सेकंड, जो दाहिने हाथ में बैठे हुए लोग हैं इनकी विचारधारा क्या है? तो एक तरफ जो दाहिने हाथ है, ठीक है, इसमें जो लोग बैठे हुए हैं उनकी विचारधारा क्या है, ठीक है। उसके बाद तो इनकी विचारधारा कौन सी है? स्वदेशी, यानी कि भारतीय। अब चौथा क्वेश्चन इस चित्र का एक तरीके से एनालाइज है। क्वेश्चन ये है कि चाहे पश्चिमी विचारधारा हो या फिर भारतीय, इन दोनों ही विचारधाराओं को संतुलित करने के लिए नेहरू जी ने क्या निर्णय लिया? तो नेहरू जी ने कहा कि हमारा जो भारतीय संविधान है ये भारत में विभिन्न वर्गों को, संस्कृतियों को सुरक्षा प्रदान करता है, उनका सम्मान करता है, ठीक है। तो हम जो है पश्चिमी और भारतीय विचारधारा दोनों को ही अपनाते हैं, दोनों के ही लोग जो हैं वो अपनी गरिमा को अपने अब साथ अपने सम्मानपूर्वक व्यवहार कर सकते हैं, ठीक है। तो यानी कि दोनों को अपनाया और यही इसकी आ, मतलब यही निर्णय लिया था नेहरू जी ने। ओके, हो गया आंसर आपका। चलिए अगले वाले को देखते हैं। तो ये वाला जो हमारा है फोर्थ क्वेश्चन है, ठीक है, फोर्थ आपका चित्र आ जाता है। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें तो एक नंबर, दो नंबर, यहाँ पे ये था तीसरे नंबर पे जो भी ऐसे उड़ के गया, ठीक है, यहाँ पे ये चौथे नंबर पे, पांचवें नंबर पे, ये कौन है? ये बेसिकली राज्यपाल की नियुक्ति के लिए लाइन में लगे हुए लोग हैं। अब ये है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति ने अपनी मर्जी से इसको ये मारा और ये पहुंच गया ऊपर, इसको मिल गई गवर्नरशिप, यानी कि राज्यपाल का पद मिल गया। तो इसमें क्या बताया गया है? इसमें बताया गया है कि जो राष्ट्रपति है इसकी मर्जी के बारे में। तो क्वेश्चन क्या है पहला कि राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है बच्चों? राष्ट्रपति करता है, ठीक है। सेकंड, cartoon के अनुसार राज्यपाल की जो नियुक्ति है इसका क्या आशय है? तो अपनी मर्जी से राष्ट्रपति ने इसको भेजा है, है ना, तो क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति की मर्जी बताई गई है। थर्ड क्वेश्चन, राज्यपाल की नियुक्ति कितने वर्ष के लिए होती है? तो आप सभी को पता है पांच वर्ष के लिए। फोर्थ क्वेश्चन, केंद्र और राज्य संबंधी समीक्षा के लिए किस आयोग को नियुक्त किया गया? यानी कि अगर केंद्र और राज्य के बीच में कोई विवाद हो जाता है शक्तियों को लेके, किसी और चीज को लेके, तो कौन सुलझाएगा उसे? तो उसके लिए एक आयोग बनाया गया, सरकारिया आयोग, ठीक है। तो ये चीजें हैं।
समझ गए अच्छे तरीके से बच्चों? ये हमारा जो है फोर्थ वाला यहाँ पे कंप्लीट हो गया, ठीक है। फोर्थ है, फिफ्थ है, हाँ फोर्थ था बेसिकली। ओके, चलिए अगले वाले को देखते हैं। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो ये इराक का कॉन्स्टिट्यूशन है, ठीक है, जिसका आधार जो है ना, ये आधार ताश के पत्तों का है, जो कि बहुत ही कमजोर है, ठीक है। अब कमजोर है यानी कि इसको जो वो कभी बदला जा सकता है, बहुत सारी इसमें कमियां हैं, है ना, ये चीजें हैं। अब क्वेश्चन क्या बनेंगे इससे? क्वेश्चन ये है कि उपरोक्त कार्टून किस देश के संविधान को दर्शाया गया? तो लिखा हुआ है इराक कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि इराक के। इस देश का संविधान जो है वो ताश के पत्तों की तरह क्यों दिखाया गया है? क्योंकि इराक के संविधान का जो आधार है वो बहुत कमजोर है। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन, क्या कार्टून में दिखाए गए देश के संविधान का जो आधार कमजोर है ठीक वैसा ही भारत का भी है? ना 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 ना, ऐसा नहीं है। भारतीय संविधान का तो जो आधार है वो बहुत मजबूत है, क्योंकि भारतीय संविधान को बनने में दो साल ग्यारह महीने अट्ठारह दिन का समय लगा, एक सौ छियासठ बैठकें हुई और न जाने कितने विचार विमर्श हुए, ठीक है, तो इसलिए बहुत मजबूत है। उसके बाद लिखित संविधान किसे कहते हैं? तो आप सभी को पता है बच्चों, यहाँ पे दो नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा आपका कि लिखित संविधान किसे कहते हैं। वह संविधान जो कि पूर्ण रूप से लिखा गया हो, जिसमें एक देश के नियम, कायदे, कानून, नागरिकों के अधिकार, सरकार की शक्ति, ये सब कुछ लिखा हो और इसे आसानी से बदला ना जा सके, ठीक है, जैसे भारत, अमेरिका, अफ्रीका, उसको बोलते हैं लिखित संविधान, जिसमें सब कुछ लिखा हो देश के लिए, नियम, कायदे, कानून, अधिकार वगैरह सारी चीजें। ओके, तो ये हो गया आपका इराक वाले कॉन्स्टिट्यूशन से संबंधित इस कार्टून का क्वेश्चन। चलिए अगले कार्टून को देख लेते हैं। अब यहाँ पे ये कार्टून तो वैसे आपको मैं सैंपल पेपर में करवा चुका हूँ, दोबारा से आपको समझाता हूँ अच्छे से। देखो ये है लोकसभा, ठीक है। अब ये कौन है? ये है हमारे पीएम, ठीक है। और पीएम में किसको दिखाया गया है? जवाहरलाल नेहरू जी को। अब ये है उनके मंत्रिपरिषद के लोग। तो यहाँ पे ये लोकसभा से जा, मतलब अंदर जा रहे हैं लोकसभा में, तो ये क्या दर्शा रहा है? जो प्रधानमंत्री है ये बाकी के मंत्रिपरिषद या फिर कह लीजिए जो सरकार के लोग हैं उसकी अगुवाई कर रहे हैं, है ना, ये बताया गया है। तो आओ बच्चों क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि यह कार्टून क्या दर्शाता है? तो प्रधानमंत्री सरकार की अगुवाई कर रहा है ये बताता है। सबसे आगे कौन नजर आ रहा है? तो सबसे आगे ये व्यक्ति मैंने आपको बताया कौन है, जवाहरलाल नेहरू जी। चित्र में सबसे आगे होने का इनका मतलब क्या है? क्योंकि भाई ये प्रधानमंत्री हैं और वो लीड कर रहे हैं अपनी मंत्रिपरिषद को, ठीक है। फिर प्रधानमंत्री के शक्तिशाली होने के दो कारण बताओ, तो बहुत से कारण हैं, जैसे कि सदन में इसके पास बहुमत होती है, मंत्रिपरिषद का प्रधान होता है, संसद के प्रति उत्तरदायी होता है, ऐसी बहुत सारी हैं इसके पास में, है ना। तो इस तरह से आप बता सकते हो बच्चों। ओके, चलिए।
अगले वाले को देखते हैं, तो यहाँ पे अगर आप देखें तो क्या लिखा हुआ है, इलेक्शन इन दी एयर। और ये जो आपको छोटे-छोटे कागज़ के टुकड़े दिख रहे हैं ये मतपत्र हैं, ठीक है। और ये जो लोग हैं वो इनको समेट रहे हैं, इधर उधर बिखरे हुए हैं, ठीक है। कोई यहाँ पे लाठी लेके खाता हुआ आपको दिख रहा है, कोई इधर से बटोर रहा है, किसी की कुर्सी जा रही है, ऐसे दिखाया गया है। तो ये क्या है, ये त्योहार के लीजिए, भूकंप के लीजिए, इसको दिखाया गया चुनाव को। आओ क्वेश्चन देखें। क्वेश्चन ये है कि उपरोक्त चित्र में चुनाव को एक उत्सव के रूप में या फिर आपदा के रूप में क्यों दिखाया गया है? तो उत्सव के रूप में बच्चों इसलिए दिखाया गया है क्योंकि चुनाव आप सभी को पता है एक निश्चित अवधि में होते हैं, कितने, पांच साल में, ठीक है। तो सभी मतदाता इसमें बढ़ चढ़ के भाग लेते हैं क्योंकि उन्हें अगले पांच साल के लिए अपनी पसंदीदा सरकार चुनने का मौका मिलता है। इसीलिए इस चुनाव को यहाँ पे आपदा के रूप में भी कह लीजिए और उत्सव के रूप में भी कह लीजिए दिखाया गया है, ठीक है। कार्टून में चुनाव को आपदा के रूप में क्यों दिखाया गया है? क्योंकि बच्चों सभी उम्मीदवार चुनाव जीतना चाहते हैं, हर पार्टी का जो उम्मीदवार है वो चुनाव जीतना चाहता है, ठीक है, अपने एरिया से, और इसके लिए वो किसी भी तरह के उपाय को अपनाते हैं जो कि लोकतंत्र के लिए बहुत खतरनाक है। जैसे, आ, वोटों को खरीदना, शराब देके, पैसा देके, ठीक है, दूसरे धर्म या जाति के लोगों को बरगलाना, ये भी आ जाता है इसी में। ओके, भारत में जो आम चुनाव होती है कितने वर्षों के लिए होते हैं बच्चों? सभी को बताया पांच साल के लिए, या फिर कितने वर्षों के बाद होते हैं तो पांच साल के बाद। चुनाव आयोग की स्थापना, अरे रे रे रे, यही क्वेश्चन तो अभी मैंने आपसे पूछा था बच्चों, ठीक है, निर्वाचन आयोग कब बना था, तो लो आंसर मिल गया आपको, 25 जनवरी 1950 को निर्वाचन आयोग बना था, ठीक है। तो अब आपको कमेंट करने की जरूरत नहीं है, आपको आंसर यहीं पे मिल गया है, ठीक है बच्चों। चलिए, तो ये वाला आपका कंप्लीट हो गया चित्र। अगले चित्र को देखते हैं। अब यहाँ पे ये चित्र कई दो बार पेपर में आ चुका है अभी तक, पिछले पाँच छह साल में मैंने देखा है दो बार आया हुआ है, ठीक है। क्या है बच्चों कि CM to seek trust vote. तो यहाँ पे क्या बताया गया कि जो सीएम है उन्होंने जो विश्वास मत है उसको जीत लिया है, ठीक है, लेकिन इनके चेहरे पे ना अभी भी उदासी या चिंताएं दिख रही हैं। क्यों दिख रही हैं? क्योंकि इन्हें इस बात का डर है कि जिन जिन पार्टियों ने इन्हें विश्वास मत अभी दिया है, अगर उन्होंने अपना जो मत है वो वापस खींच लिया तो सरकार फिर से चली जाएगी इनकी, है ना। तो क्वेश्चन क्या है, विश्वास मत, ये जो ट्रस्ट वोट है इसका मतलब क्या है? तो मतलब ये होता है कि सदन में अपनी बहुमत को साबित करना, ठीक है। सामूहिक उत्तरदायित्व किसे कहते हैं? तो इसका मतलब होता है कि संपूर्ण मंत्रिपरिषद विधायिका के प्रति उत्तरदायी होगी, मंत्री भी, ठीक है, प्रधानमंत्री और उसकी मंत्रिपरिषद विधायिका के प्रति उत्तरदायी होगी। भारत में संसदीय जो कार्यपालिका है इसकी जड़ें कब उभरी? तो 1919 और 1935 में संसदीय व्यवस्था से, ठीक है। ये तो तीसरा हो गया। अब ये चौथा क्वेश्चन है, विश्वास मत जीतने के बाद भी मुख्यमंत्री की मुश्किलें कम क्यों नहीं हो रही, इस कथन को बताइए। अभी बताया था ना आपको ये चिंतित क्यों है, क्योंकि विश्वास मत हासिल करने के बाद भी ये संकट बरकरार है कि कहीं कोई और सदस्य सरकार से अपना समर्थन वापस ना ले ले, और अगर वापस लिया तो फिर से हमें विश्वास मत जीतना पड़ेगा, जो कि बहुत मुश्किल हो जाएगा, तो सरकार ही ना गिर जाए कहीं। इसीलिए ये बहुत ज़्यादा चिंता में है, है ना। तो ये हो गया आपका वाला। चलिए अगला देखते हैं। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखें तो इस कार्टून में बेसिकली संसद को यहाँ पे दर्शाया गया है, ठीक है। अब किस रूप में संसद है, तो संसद देखिए क्या कर रही है, ये डिमांड को पढ़ रही है, और इसके पास में ये जो धन होता है ना, धन पैसा, इसकी थैलियां रखी हैं। और ये लोग जो है ना वो मंत्री परिषद के लीजिए या फिर विभिन्न मंत्रालयों के जो मंत्री है ना, ये वो हैं। अब ये यहाँ लाइन में क्यों लगे, ताकि ये अपने अपने कामों के लिए पैसा ले सकें। और ये इसीलिए इनकी देख रहे हैं कमर झुकी हुई है, ठीक है, इनका सर झुका हुआ है क्योंकि इन्हें अपना काम निकालना है। तो क्वेश्चन क्या बनेंगे, पहला क्वेश्चन है, उपरोक्त कार्टून में मंच के सामने खड़े व्यक्ति कौन है? यानी कि मंच के सामने ये जितने भी लोग खड़े हैं ये कौन है, ये है विभिन्न मंत्रालयों के मंत्री। कार्टून में ये मंत्री यहाँ क्यों खड़े हैं, ये मंत्री इतने विनम्र क्यों दिख रहे हैं? तो ये मंत्री यहाँ पे पता है क्यों खड़े हैं, क्योंकि इन्हें अपने विभिन्न मंत्रालयों के लिए पैसा लेना है। अब ये नम्र इसलिए दिख रहे हैं क्योंकि पैसा संसद की मंजूरी के बाद ही मिल सकता है और संसद के सामने कुछ हम बोल नहीं सकते, तो वे नम्र हैं, ठीक है। कार्टून में संसद की कौन सी शक्ति दर्शाई गई है, तो कार्टून में संसद की धन के उपयोग को नियंत्रित करने की शक्ति दर्शाई गई है, ठीक है। अब इसी से जरा हट के लेकिन संबंधित क्वेश्चन है, संसद के द्वारा कार्यपालिका पर नियंत्रण रखने के दो तरीके बताओ। तो एक तो प्रश्न पूछकर और एक कार्टून में बता दिया गया है वित्त पर नियंत्रण रखे, और तीसरा अविश्वास प्रस्ताव के द्वारा, ठीक है। तो इस कार्टून से संबंधित जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं वो मैंने आपको यहाँ पे बता दिए, ओके। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, चैप्टर नंबर सिक्स से है। यहाँ पे बेसिकली जो हमारी जुडिशियरी है वो कहती है ऑर्डर ऑर्डर ऑर्डर, डाक हड़ताल कोर्ट ने हस्तक्षेप किया है, तुम इसे बंद करो। बेसिकली ये जो हड़ताल चल रही थी बंद और हड़ताल की, तो इस पर जो जुडिशियरी है उसने अपना फैसला सुनाया। क्वेश्चन देखिए क्या है, क्वेश्चन है उपरोक्त चित्र में न्यायालय ने किस विषय पर अपना फैसला सुनाया। तो इस चित्र में वो नाम नहीं लिखा है क्योंकि चित्र में नाम यहाँ पे नीचे की तरफ है जो कि मैंने हटा रखा है, इसलिए क्योंकि इससे क्वेश्चन बनता है। तो क्या है, किस पर फैसला सुनाया बच्चों, बंद और हड़ताल पे फैसला सुनाया है। उपरोक्त चित्र में न्यायपालिका किस विषय पे हस्तक्षेप कर रही है, तो वो हस्तक्षेप कर रही है डाक हड़ताल पे। जैसे आपको दिख रहा है ना, ये बेसिकली किसका सिंबल होता है, डाक का, तो डाक हड़ताल पे है, ठीक।
ठीक, न्यायपालिका ने हस्तक्षेप के मतलब न्यायपालिका ने जब हस्तक्षेप किया तो इससे क्या हुआ, इससे जनता को सुविधा मिली, क्योंकि जो भी डाक वगैरह तार विभाग रुके हुए थे वो फिर से चालू हो गए। चौथा, हस्तक्षेप करते हुए न्यायपालिका ने क्या निर्णय लिया, तो हस्तक्षेप करते हुए न्यायपालिका ने यह निर्णय लिया, देखो सार्वजनिक हितों से संबंधित जो विभाग हैं ये हड़ताल बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं। ठीक है, जो सार्वजनिक जैसे रेल डिपार्टमेंट हो गया और हमारा ये जो चिट्ठी वाला डिपार्टमेंट हो गया, और भी बहुत सारे हैं, हॉस्पिटल डिपार्टमेंट, तो ये सभी जो है ना ऐसे सार्वजनिक हितों से संबंधित विभाग हड़ताल नहीं कर सकते हैं। ओके, तो चलिए बच्चों अब हम बात करते हैं अपने अगले cartoon की। अगला जो हमारा cartoon है ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है क्योंकि इसमें सारे क्वेश्चन cartoon से नहीं मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पे ध्यान से देखो, ये एक टोपी लगाए हुए चश्मे वाले एक अंकल जी हैं जिनके हाथ में एक बैग है और इस पे लिखा है संसद। ठीक है, और ये इस बंदे से क्या कह रहे हैं, इस बच्चे से, बच्चा ये बताओ तो मैं संसद से संबंधित कोई सवाल तो नहीं करना है? ये कहता हाँ हाँ मुझे ये बताइए कि पचास पिछले पचास वर्षों में संसद में कुल कितने वॉकआउट हुए हैं। ठीक है, तो संसद के जो पचास वर्ष हैं उसके संबंध में है ये क्वेश्चन। क्या है पहला, वॉकआउट किस लिए किया गया है चित्र में? तो चित्र में वॉकआउट सरकार से विरोध दर्ज कराने का आम तरीका है सदन से वॉकआउट करना। ठीक है, अध्यक्ष सदस्यों को सदन से किस आधार पर वॉकआउट कर देते हैं? जैसे मान लीजिए कि अभी जो है ना लोकसभा का सदन चल रहा है, यहाँ पे स्पीकर बैठा हुआ है और यहाँ पे जो है ना बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं। ठीक है, जो संसद के सदस्य हैं वो बैठे हुए हैं। अब अगर कोई भी जो सदस्य है इसका वो अनुशासनहीनता पे उतर आता है तो जो लोकसभा का स्पीकर होगा या फिर राज्यसभा का स्पीकर होगा वो उसे बोलेगा निकलो यहाँ से, वॉकआउट करवा देगा। किसकी, किस आधार पे? अनुशासनहीनता पे। सदन में वॉकआउट करने का, वॉकआउट करना क्या एक उचित तरीका है? तो हम कहेंगे नहीं, सदन से वॉकआउट करना उचित तरीका नहीं है, क्योंकि सदन ही तो एक ऐसा मंच होता है जहां पे पूरे देश के लिए आप वाद विवाद, चर्चा, बहस, सहमति और समस्या का समाधान खोज सकते हो। ठीक है, सदस्यगण वॉकआउट जैसा व्यवहार क्यों करते हैं, अपना विचार प्रस्तुत करें। यानी कि कोई भी जो सदस्य है वो वॉकआउट क्यों करता है? एक तो वो खुद अनुशासनहीनता कर रहा हो या फिर सदन में अव्यवस्था फैला रहा हो, तब उसके साथ में वॉकआउट की प्रक्रिया शुरू की जाती है। ठीक है, तो वॉकआउट के संबंध में एक चित्र आपको समझ में आ गया। चलिए अगला चित्र देखते हैं। अब ये वैसे ज़्यादा कोई चित्र है नहीं, बस यहाँ पे ना आप चाहो तो थोड़ा सा अच्छे से समझ के जाना। जैसे कि आपका ये वाला एक चित्र है पहला, जो कि पहले चैप्टर से है, जिसमें एक तरफ है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी और एक तरफ है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आपको ताकि समझ में आ जाए। देखो तो इसमें क्या कहा गया है, संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो कि फर्स्ट प्रेसिडेंट भी बनते हैं।
ठीक है, और प्रारूप समिति के सभापति डॉक्टर भीमराव अंबेडकर एक दूसरे को अभिवादन कर रहे हैं, ठीक है, कि हमने अब संविधान बना लिया है, एक दूसरे को कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो इससे संबंधित आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ये दिखाया गया कि इस कार्टून में भीम का कांग्रेस के आगे विपक्ष एक बौना क्यों है, ठीक है, ये दिखाया गया। एक छोटा सा ये वाला है, वॉकआउट नहीं आउट किए गए हैं। देखिए वॉकआउट तो बेसिकली पता है क्यों होता है, वॉकआउट का मतलब होता है कि आप अपनी मर्जी से सदन से जा रहे हैं, लेकिन आउट का मतलब होता है स्पीकर ने, उस अध्यक्ष ने आपको बाहर भेज दिया अनुशासनहीनता की वजह से, ठीक है। तो ये होता है बेसिकली। बाकी एक ये तो आपका उससे आ जाता है, क्या नाम है, अ, अधिकार वगैरह जो है ना, इससे लिया गया है, ठीक है। तो इस तरह से बच्चों आज की हमारी ये जो वीडियो थी आपके 11th क्लास के इंपॉर्टेंट cartoons की, वो मैंने आपको यहाँ पे समझा दी है और बहुत अच्छे से जो भी इंपॉर्टेंट कार्टून हो सकते थे सारे के सारे मैंने आपको समझा दिए हैं, ठीक है। एक तरीके से हमने रिवीजन भी कर लिया है। अब आप सभी बच्चों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से लाइक करो, अपने सभी दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और कमेंट करके बताओ कि आपको वीडियो कैसी लगी, ठीक है। साथ ही आप, आप हमारे Telegram ग्रुप को ज़रूर से ज्वाइन करें, ठीक है। Telegram पे ज्वाइन करने के लिए आपको क्या करना है, ये जो हमारा लिंक है इस पर मतलब इसको सर्च करना है जीएस के 11th क्लास और जो ग्रुप आएगा ज्वाइन कर लेना, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना। बाकी ऑल द बेस्ट आपके एग्जाम के लिए, मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद। Jai Hind, Jai Bharat, वंदे मातरम।